हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 25 फिट बाई 35 फिट के प्लोट का हॉस्पलान डिजैन यह नोर्थ फेसिंग प्लोट है इसके दो साइड रोड जारी है बाकी दोनों साइड अधर प्रोपर्टीज है इस प्लोट का एरिया 875 स्क्वार फिट है यदि यार्ड में गए तो 97.3 स्क्वार यार्ड है इक्वार्मेंट्स की बात करें तो हमें 3BH के डिजैन करना है जिसमें दो बैड रूम चाहिए एक ड्रोइंग रूम होना चाहिए एक किचन चाहिए लिविंग याम डाइनिंग एर्या होना चाहिए एक बात्रूम एंड वाटर कोलोजेट होना चाहिए तो चलिए देखते हैं कि मैंने से किस परकार डिजैन किया है वीडियो में आगे बनने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए देखते हैं कि मैंने से किस परकार डिजैन किया है दोस्तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो 25 फिट बाइ 35 फिट के प्लोट का हॉस्पलाण डिजैन में ने इस पर कारवीद प्रोपर इंफोर्मेशन के साथ डिजैन किया है स्टार्टिंग में जो में गेट लगाया गया है इसका साइज 7 फिट बाइ 8 फिट है इस में गेट से अंदर आने पर हम लिविंग एरिया में जा सकते हैं यहाँ पर जो इस्टेर डिजैन की गई है यहाँ तीन फिट वाइड है यदि हम इस्टेर की डिटेल की बात करें तो इस्टेर तीन फिट वाइड है इसका राइज आंठी चे और ट्रेड दस इंच है यहाँ पर जो इस्टेर की लैंडिंग रखी गई है तीन फिट रखी गई है एक फिट अंदर की साइड है और दो फिट भार की साइड है स्टेर के बाद आगे बढ़ने पर हमें ड्रोइंग रूम मिलता है जिसका साइज 8 फिट 9 इंच बाई 8 फिट इस ड्रोइंग रूम में आने के लिए दो एंट्री दी गई है एक D1 डोर से आ सकते हैं दूसरा इस साइड हमने आर्च बनाई है जो 4 फिट वाइड है ड्रोइंग रूम के साइड में किचन डिजैन की गई है जिसका साइज 7 फिट बाई 8 फिट है इस घर में अंदर आने के लिए हमने सेकेंड एंट्री साइड दी है जिसका साइज 4 फिट वाइ 7 फिट है इस D1 डोर से अंदर आने पर हमें लिविंग आउंट डाइनिंग होल मिलता है जिसका साइज 15 फिट वाइ 12 फिट है इसी के साइड में हमने वाइटर कलोजेट अंद बातरूम डिजैन किया है यहाँ पर वाऊटर कलोजेट का साइज 4 फिट वाई 3 फिट 6 इंच है इस साइड हमने 3 फिट 9 इंच वाइड ओपन लखा है जिसे हम वसिंग एरिया के रूम में यूज कर सकते है आगे बढ़ने पर हमें bedroom मिलता है, जिसका size 11 feet 4 inch by 12 feet है दूसरे bedroom का size 11 feet 5 inch by 12 feet है यदि हम हम छज्जे की बात करें तो इस side हमने 3 feet wide रखा है और front में हमने 3 feet wide छज्जा रखा है यदि इस house plan के door की बात करें तो हमने इसमें 4 परकार के door लगाए हैं D, D1, D2 and D3 जिनके साइज इस पर कार है दो तरह की विंडो लगाई गई यह W and W1 and ventilation का साइज इस पर कार है यदि हम कोलम की बात करें जो यह डार्क प्लैक है यहाँ पर कोलम का साइज 9 इंच बाइ 9 इंच है दोस्तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में